दोस्तो आखों में जलन खुजली होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि मुबाइल, टीवी, कम्प्यूटर का बहुत अधिक इस्तमाल करना, दूसरा बहुत अधिक पॉल्यूशन का होना, तीसरा आखों को बार-बार मसलने से भी आखों में जलन होती है चौथा, नीन पूरी ना होने की वज़ा से, तो दोस्तो ये तो है कुछ कारण आखों में खुजली और जलन होने के, आप जानते हैं इसे ठीक करने के घरेलू उपाए क्या है पहला, बर्फ की सिकाई, आखों में होने वाले खुजली को दूर करने के लिए बर्फ को कौटन के कपड़े में डाल कर आखों की सिकाई करें हर दिन तीन बार इसे करने से आपके आखों की खुजली दूर हो जाती है दूसरा गुलाब जल गुलाब जल आपके चेहरे की सुन्दर्ता को बढ़ाने के साथ साथ यह आपके आखों को भी प्रोटेक्ट करता है आखों में जब जलन या खुजली हो तो रोज गुलाब जल की कुछ बूंदे आखों में डाले इससे आखों की खुजली और जलन दूर होती है तीसरा आलू, खीरा, ककड़ी ये तीनों ही आखों की जलन दूर करने में बहुत ही कारगर होते हैं आप इन तीनों में से किसी की भी स्लाइस को अपनी आखों पर रखें इससे आखों को बहुत ठंडक मिलती है चौथा ठंडा दूद ठंडा दूद भी आखों की खुजली को दूर करने में बहुत मददगार होता है कॉटन बॉल को ठंडे दूद में भिगो कर अपनी आखों पर रखें ऐसा 10-15 मिनट तक करने से आपके आखों की सभी खारिस खुजली दूर हो जाएगी और आखों को काफी रिलेक्स महसूस होगा पांचवा टी बैग आखों की जलन को दूर करने के लिए टी बैग भी बहुत फायदेमंद होता है पहले टी बैग को आपको फ्रिज में रखना है जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे अपनी आखों पर रखना है इससे आपके आखों की जलन दूर होगी दिन में तीन बार ऐसा करने से आपको काफी आराम मिलेगा इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें